हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। हिमाचल प्रदेश में नई भर्ती आ गई है स्कूल लेक्चरर की, पीजीटी के पदों पे, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के पदों पे भर्ती आई है। अच्छे खासे पद हैं। यदि आप हिमाचल प्रदेश में जॉब करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सही समय पर सही अपडेट मिलते रहे। और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, आपका एक लाइक मुझे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने के लिए प्रेरित करेगा। तो दोस्तों देख लेते हैं फटाफट से क्या अपडेट आप सभी के लिए आई है। तो यहाँ पर देखिए, Himachal Pradesh public service commission के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ठीक है, भर्ती कौन करवाएगा जी? Himachal Pradesh public service commission ये भर्ती आपके करवाने वाला है। टोटल वैकेंसी कितनी है जी? पांच सौ पिचासी वैकेंसी रखी गई है। पांच सौ पिचासी पीजीटी के पदों पे, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर या स्कूल लेक्चरर आप बोल सकते हैं। अनेक प्रकार के सब्जेक्ट के इन्होंने क्या चाहिए है, पीजीटी टीचर चाहिए है। ठीक है, और इसका जो नोटिफिकेशन है आ गया है और फॉर्म है आपके स्टार्ट हो गए हैं। ठीक है, पे स्केल की मैं बात करूं तो दोस्तों जबरदस्त पे स्केल है, जबरदस्त पे स्केल आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और जॉब लोकेशन हिमाचल प्रदेश रहेगी, जॉब लोकेशन हिमाचल प्रदेश रहेगी। ठीक है, तेरह नवंबर फॉर्म भरने की लास्ट डेट है, तेरह नवंबर फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। ठीक है, H P P S C dot H P dot G O V dot in इस वेबसाइट से आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, यदि फॉर्म भरने की फीस की बात करें तो जनरल या अदर स्टेट के जो कैंडिडेट एलिजिबल एलिजिबिलिटी रखते हैं उनकी चार सौ रुपए फीस है। एससी, एसटी या पीडब्ल्यूडी की सौ रुपए फीस है। जिन लोगों को जितनी भी फीस भरनी है वो फीस केवल ऑनलाइन मोड में, ऑनलाइन तरीके से आप अपनी फीस है वो जमा करा सकते हैं। आप एटीएम कार्ड के माध्यम से, इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से अपनी फीस है वो सबमिट करा सकते हैं। सत्रह अक्टूबर से आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। आज दोस्तों सत्रह अक्टूबर है, सत्रह अक्टूबर को ही आपकी ये वीडियो बना रही है, यानी कि सही समय पर सही जानकारी आप तक पहुंचाने की कोशिश मैं कर रहा हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, तेरह नवंबर लास्ट डेट है। यदि मैं एज की बात करूं इस भर्ती के लिए तो अठारह से पैंतालीस साल एज यहां पे बताई गई है। कितनी बताई गई है? अठारह से पैंतालीस साल। एज की जो काउंटिंग है एक एक दो हजार तेईस इस डेट से काउंट की काउंट की जाएगी, आप कितने साल के होते हो। ठीक है, आगे जो छूट होती है दोस्तों नियमानुसार वो आपको अलग से दी जाएगी। हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के जो रूल है उसके अनुसार आपको छूट दी जाएगी। पीजीटी के पदों पे भर्ती है, स्कूल लेक्चरर के पदों पे भर्ती है, टोटल वैकेंसी पांच सौ पिचासी है। योग्यता क्या चाहिए दोस्तों? तो पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए, PG degree, post graduation degree आपके पास में होनी चाहिए। जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस सब्जेक्ट की पोस्ट ग्रेजुएशन आपने कर रखी हो, उस सब्जेक्ट में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी हो, साथ में आपके पास क्या हो, बीएड हो दोस्तों, क्या हो, साथ में बीएड हो, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए रिलेटेड सब्जेक्ट में, साथ में बीएड हो, तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। अब कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए इन्होंने पीजीटी चाहिए हैं वो और देख लीजिएगा, कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए इन्होंने पीजीटी की जरूरत है। इंग्लिश, पीजीटी इंग्लिश की भर्ती है, तिरसठ पोस्ट है। पीजीटी हिंदी 117 पोस्ट है। पीजीटी हिस्ट्री 115 पोस्ट है। पीजीटी पॉलिटिकल साइंस 102 पोस्ट है। पीजीटी इकोनॉमिक्स 17 पोस्ट है। पीजीटी मैथमेटिक्स 41 पोस्ट है दोस्तों। पीजीटी फिजिक्स 45 पोस्ट है। पीजीटी केमिस्ट्री 29 पोस्ट है। पीजीटी बायोलॉजी 9 पोस्ट है। पीजीटी कॉमर्स सैंतालीस पोस्ट है। तो दोस्तों इन सब्जेक्टों के ऊपर ये भर्ती निकली है पीजीटी की, ठीक है। तो आपके पास आप किस सब्जेक्ट के लिए आप एलिजिबिलिटी रखते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। आप किस सब्जेक्ट के लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा। दोस्तों बहुत आसान प्रोसेस है, बहुत इजी प्रोसेस है। जैसे और स्टेट की मैं बात करूं तो बहुत लंबे लंबे प्रोसेस बना दिए हैं, लेकिन अभी यहाँ पर जो प्रोसेस है वो अभी छोटा ही प्रोसेस है। क्या होगा, रिटन एग्जाम होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा दोस्तों, उसके बाद में डीवी होगा, उसके बाद में मेडिकल, बस इतना सा काम है और नौकरी, जी हाँ नौकरी आपको मिल जाएगी। क्लियर है? तो इस भर्ती की जो डिटेल है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। इस भर्ती की अलग अलग से योग्यता, भाई पीजीटी इंग्लिश के लिए आपके पास ग्रेजुएशन में क्या होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन में क्या होना चाहिए। वैसे मैंने जो मुख्यतः बात है वो मैंने आपको बता दी कि आपके पास क्या होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए रिलेटेड सब्जेक्ट में, और साथ में क्या होना चाहिए, आपके पास बीएड हो तो आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, साथ में एज की कंडीशन है वो भी आपकी होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं दोस्तों, सारे के सारे नोटिफिकेशन यहाँ पे लिखे हुए हैं और ऑनलाइन का जो लिंक है वो भी आपका एक्टिवेट हो गया है, आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब हो सकता है बहुत सारे बच्चों के मैसेज ये आए कि ताऊ जी क्या अदर स्टेट के लोग इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं? अदर स्टेट के लोग इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन क्या होना चाहिए उनके लिए कंडीशन ये कर रखी है कि आपने दसवीं या बारहवीं, दसवीं या बारहवीं हिमाचल प्रदेश बोर्ड से कर रखी हो, हिमाचल प्रदेश से, यानी कि अदर स्टेट के, यदि आप हरियाणा से हैं तो कंडीशन ये है कि आपकी दसवीं या बारहवीं हिमाचल प्रदेश के बोर्ड से होनी चाहिए, ठीक है ना, बस ये कंडीशन है। यदि आपके पास ये कंडीशन नहीं है तो अदर स्टेट के लोग अप्लाई नहीं कर सकते। यदि आप ये कंडीशन पूरा करते हैं, हिमाचल प्रदेश के बोर्ड से अपने दसवीं या बारहवीं की पढ़ाई कर रखी है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर है जी? अदर स्टेट का ये मैटर है। जो हिमाचल प्रदेश के लोग हैं उनके पास तो वैसे डोमिसाइल है ही ऑलरेडी, उनकी कंडीशन नहीं है कि भाई आपको हिमाचल प्रदेश से ही दसवीं या बारहवीं करनी है, उनके लिए कंडीशन नहीं है। बाहर के लोगों के लिए कंडीशन ये है कि यदि आप अप्लाई करना चाहते हो तो कंडीशन है कि आपने दसवीं या बारहवीं हिमाचल प्रदेश बोर्ड से कर रखी हो। लेकिन हिमाचल के लोगों के लिए ये कंडीशन जरूरी नहीं है कि आपके पास दो दसवीं बारहवीं है हिमाचल बोर्ड की हो, आपकी कहीं की हो, क्योंकि आपके पास तो डोमिसाइल है। क्लियर है जी? तो ये बात है भाई, ये भर्ती आपकी कौन कौन इंटरेस्टेड है, कौन कौन इस भर्ती के लिए अप्लाई कर रहा है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हिमाचल प्रदेश में आप किस जगह से वीडियो देख रहे हैं, कमेंट आपका जरूर आना चाहिए। अधिक जानकारी लेनी है, कोई इंफॉर्मेशन लेनी, कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन है आपकी, तो आप ऊपर नंबर दिया हुआ है, ऊपर नंबर के ऊपर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।